हलो आई एटी एस्पारेंट्स वेल्कम्म टू मैं आपका टीचन इतिन और आज इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे एप्लिकेशन अफ डेरिवेटिव की डिपीवी नमबर नाइन के सॉलिशन्स सो विदाउट फादर अडू लेट्स गेट स्कार्टेट चलिए वाई यह फंक्षन कंटिनियूस भी है डिफ्रेंशिबल भी है तो पॉइंट ऑफ इंफ्लेक्शन पर इसका डबल डेरिवेटिव जीरो होगा अब यहां से हमारे पास 10x एक्वल टू टू बाय एक्स आ गया देखो जो चीज हमको प्रूव करनी है उसमें कोई भी ट्रिग्नोमेट्री वाली टर्म नहीं है तो यह जो हमारा ओरिजनल एक्स्प्रेशन है कोश्चन वाला उसमें मैं साइन एक्स को रिप्लेस करूँगा क्योंकि हमारे पास 10x एक्वल टू टू बाय एक्स है यहां से मैं साइन एक्स निकालू हूँ तो वो यह आ जाएगा 10x मतलब परपेंडिकुलर अपॉन बेस साइन एक्स मतलब परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस और प्लस माइनस इसलिए बिकाज वी डू टू टू लू टी कौडरेंट तो यह साइन एक्स्प्रेशन हमने यहां सब्स्टिट्यूट किया दोनों तरफ स्क्वेरिंग करेंगे जो चीज प्रूव करनी थी वो आ गई आगे बढ़ते हैं ही पहले तो इसका डबल डेरिवेटिव निकाल लेते हैं भाई अब point of inflation के लिए ना सिर्फ डबल डेरिवेटिव जीरो होना चीए in case of continuous and differentiable function जिस point पर डबल डेरिवेटिव जीरो होता है उसके around डबल डेरिवेटिव की sign भी change होनी चीए positive से negative या negative से positive अब ये जो quadratic है इसमें leading coefficient positive है तो इसके possible graphs क्या क्या हो जाएंगे इस case में double derivative कभी 0 नहीं होगा इस case में double derivative 0 होगा लेकिन जिस point पर double derivative 0 हो रहा है उसके around sign change नहीं होगी यही एक अकेली possibility है जिसमें जहां पर double derivative 0 है उसके around double derivative की sign change हो रही है इस point से पहले positive इस point के बाद negative इस point से पहले negative इसके बाद positive so the only possibility here is this one मतलब इस quadratic का d positive होना चीए तो यहां से हमारे पास आ गया c is lesser than 3 हमें maximum integral value चाहिए तो answer हो जाएगा इसका c equal to 2 बस समझ में आई आगे बढ़ते हैं बहुत ही भैदरीन question है भाई क्या क्या information given है 0 पर function की value 0 है 1 पर function की value 1 है f dash x positive मतलब function increasing f double dash x positive मतलब concave up तो हम बनाएंगे इसका graph roughly अगर यह y equal to f x का graph है तो f inverse x का graph कैसा होता है y equal to x के about इसका reflection तो यह हो गया graph f inverse x का अब देखना भाई मज़दार बात यह यहाँ पर मैंने कोई point लिया जिसके coordinates यह होंगे अब क्योंकि f x और f inverse x आर symmetrical about the line y equal to x इस point a की अगर मैं y equal to x के about mirror image निकालू तो a dash के coordinates क्या होंगे भाई यह अब मैं a से एक line बनाता हूं perpendicular to x axis तो यह जो point है b इसके coordinates होंगे यह क्योंकि line perpendicular to x axis है तो उस line पर x coordinate तो same होगा point a का x coordinate और point b का x coordinate x हुआ और यह जो point b है वो इस curve पे लाए करता है तो y coordinate f inverse x हो जाएगा अब सबसे interesting चीज यहाँ पर मैंने एक combination लिया है आप कोई सा भी combination लेके देख लो यह जो o a dash है ना इसका slope o b के slope से ज्यादा ही होगा o a dash का slope y2-y1 अपों x2-x1 तो x-0 अपों fx-0 और o b का slope f inverse x-0 अपों x-0 क्यूंकि fx और x दोनों ही positive हैं cross multiply कर सकते हैं यह x is set गया यह fx is set गया तो यह आ गया जो हमें प्रूव करना था वो प्रूव हो गया इस वीडियो के लिए बस इतना ही आशा करता हूं कि आपके सभी doubts clear हो गए होंगे अगर हो गए हैं तो like comment subscribe करें और अपने कर दो कर कर दो